बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोकसभा चुनाव के पहले देश के विभिन्न विरोधी दलों को बीजेपी के खिलाफ इकट्ठा कर रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश से जिस गठबंधन का सपना वे पाले हैं, उस पर सपा बसपा के बीच की आपसी रार भारी पड़ती नजर आ रही है। समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी को एक साथ लिए बगैर नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश में कुछ खास कर पाएँगे, इस पर संदेह है। रही बात सपा और बसपा के एक साथ किसी भी गठबंधन का हिस्सा होने की, तो वह फिलहाल नामुमकिन नजर आ रहा है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के लिए 2024 में होने वाले लोकसभा में उत्तर प्रदेश के अपने अभेद्य किले को महफूज रखने में अधिक मशक्कत करनी पड़े, ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। समाजवादी पार्टी 2014 के लोकसभा चुनाव से लेकर इस वर्ष हुए विधानसभा चुनाव तक गठबंधन की शक्ल में किसी ऐसे सहयोगी की तलाश में है जिसके दम पर वह अपना खोया सियासी वजूद पुनः हासिल कर सके, लेकिन 2014 से अब तक उसे लगातार निराश ही होना पड़ा। ऐसे में नीतीश कुमार के लिए सबसे बड़ी चुनौती सपा और बसपा को एक साथ लाने की है। उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटें दिल्ली की सल्तनत का रास्ता है, वहाँ तक अभी पहुँचा जा सकता है जब प्रदेश की अधिक से अधिक सीटों पर काबिज हुआ जा सके। लेकिन जिस तरह मायावती और अखिलेश यादव के बीच तलवारें खींच गई, उससे बीजेपी की राह आसान होती नजर आ रही है। उधर भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के अपने अभेद्य दुर्ग को और मजबूत करने में जुटी हुई है। 2024 में लोकसभा चुनाव है, उसके पहले अयोध्या में राम मंदिर समेत तमाम मुद्दों पर वह अपने विरोधियों से बहुत आगे नजर आ रही है, या यूँ कहें तो अब तक उत्तर प्रदेश में उसके मुकाबले में कोई नजर नहीं आ रहा है। योगी आदित्यनाथ लगातार प्रदेश के दौरे पर है। वे 2024 से पहले प्रदेश में अपनी सरकार का रिपोर्ट कार्ड और मजबूत करने में जुटे हैं। ऐसे में देखना यह दिलचस्प भी होगा कि नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश में संभावित गठबंधन से कोई कमाल कर भी पाते हैं या पिछले कई महागठबंधनों की तरह उनका ये प्रयास भी सिर्फ कागजी घोड़े दौड़ाने तक सीमित होकर रह जाता है। जहाँ तक मायावती की बात है, वो घर से ही पार्टी चला रही है। महज एक सीट और तेरह फीसदी तक वोट घट जाने के बावजूद मायावती के पास कोई एजेंडा नजर नहीं आ रहा। आकाश आनंद को लोगों का एक्सेप्टेंस नहीं है। वहीं अखिलेश यादव ने जरूर 125 सीटों पर जीत हासिल की थी, लेकिन मायावती के खिलाफ बयानबाजी कर बहुजन वोटर्स को वे नाराज कर रहे हैं। वक्त का तकाजा तो दोनों पार्टियों को एक साथ आने का है, लेकिन वक्त के साथ दोनों दलों के सर्वोच्च नेता बेतुका व्यवहार कर रहे हैं।